Hello guys, welcome to my channel learn psychology. मैं हूं शार्दुल। दोस्तों, हमने बुद्धि मापन स्टार्ट स्टार्ट किया था। बुद्धि परीक्षण करना क्या होता है, ये क्या इसकी परिभाषाएं होती हैं, हम उसी लेक्चर को आज आगे बढ़ाएंगे। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, वहां जाकर आप देख सकते हो। चलिए आज देखते हैं बुद्धि परीक्षण से तात्पर्य क्या है। पहले हमने विश्व भर में हुए बुद्धि परीक्षणों के विकास के बारे में चर्चा की थी। बुद्धि परीक्षण से क्या तात्पर्य है, क्या होता है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर महेश भार्गव के अनुसार बुद्धि परीक्षण का आशय उन परीक्षणों में से है जो बुद्धि लब्धि यानी आईक्यू के रूप में केवल एक अंक के माध्यम से व्यक्ति की सामान्य बौद्धिक और उसमें विद्यमान विभिन्न विशिष्ट योग्यताओं के संबंध को इंगित करता है। इन परीक्षणों द्वारा व्यक्ति के सम्मुख विभिन्न कार्यों को प्रस्तुत किया जाता है और यह आशा की जाती है कि इनके माध्यम से बौद्धिक कार्यों को जाना जा सकता है। कौन व्यक्ति कितना बुद्धिमान है, ये जानने के लिए मनोवैज्ञानिकों ने बहुत कोशिशें की। बिने के अनुसार बुद्धि बाल्यावस्था से किशोर अवस्था तक बढ़ती रहती है, लेकिन एक अवस्था ऐसी भी आती है जहां स्थिर हो जाती है। बुद्धि को मापने के लिए मनोवैज्ञानिक ने मानसिक आयु, मेंटल एज और शारीरिक आयु कारक प्रस्तुत किए और इनके आधार पर व्यक्ति की वास्तविक बुद्धि लब्धि ज्ञात की जाती है। अब देखते हैं कि बुद्धि लब्धि क्या होती है। बुद्धि लब्धि का प्रत्यय टर्मन और स्टर्न ने दिया। बुद्धि लब्धि को मानसिक आयु और वास्तविक आयु के अनुपात से ज्ञात किया जाता है। बुद्धि लब्धि प्राप्त करने के लिए पहले बुद्धि परीक्षण से मानसिक आयु ज्ञात की जाती है और फिर उसमें व्यक्ति की वास्तविक आयु का भाग दे दिया जाता है और संख्या को पूर्ण बनाने के लिए सौ से अनुपात को गुणा कर दिया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए देखें कि किसी बालक की मान लो मानसिक आयु बारह वर्ष है और शारीरिक आयु कितनी है, दस वर्ष है, तो उसकी बुद्धि लब्धि किस तरीके से निकलेगी? I Q equal to twelve by ten into hundred, मतलब वन ट्वेंटी। इस टेबल से हम देखेंगे वन ट्वेंटी कहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है तीव्र बुद्धि, अबव एवरेज में, ठीक है। तो मतलब वो बच्चा कैसा है, उसकी बुद्धि लब्धि कैसी है, तीव्र बुद्धि है उसकी। अब देखिए बुद्धि परीक्षण, मेरिल कुछ ये मुख्य व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण है, जैसे हम देखते हैं क्या है। पहला है मेरिल पामर मापनी। इस बुद्धि परीक्षण में अड़तीस उप परीक्षण हैं। इसका उपयोग डेढ़ वर्ष से पाँच से छः वर्ष की आयु के बच्चों पे उनकी बुद्धि नापने के लिए किया जाता है। दूसरा है मिनेसोटा पूर्व विद्यालय मापनी। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुद्धि परीक्षण है। इसका उपयोग भी डेढ़ वर्ष से पाँच वर्ष तक की आयु के बच्चों पे किया जाता है।
मनोवैज्ञानिक गुड इनफ, नाम ही इतना अच्छा है, ने कौन सा किया था? ड्राइंग मैन परीक्षण। इसका उपयोग बालकों के विद्यालय प्रवेश के समय उनकी बुद्धि मापने में किया जाता है। फिर आते हैं रेवन। इनने 1938 में प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स परीक्षणों का निर्माण किया। इस परीक्षण में दो उप परीक्षण हैं, एक बालकों की बुद्धि मापने के लिए रंगीन प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स और वयस्कों के लिए मानक प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स। रेशलर ने उन्नीस सौ उनचास में बालकों और वयस्कों के लिए बुद्धि मापनी का निर्माण किया। ये सभी व्यक्तिगत या व्यक्तित्व परीक्षण हैं और इनका उपयोग एक बार में एक ही विषय और एक ही प्रयोज्य यानी व्यक्ति पे किया जाता है। फिर आते हैं कुछ सामूहिक बुद्धि परीक्षण भी होते हैं। इनमें देखते हैं मुख्य कौन से हैं। बुद्धि परीक्षणों का विकास काल और देशी आवश्यकता के अनुसार होता रहा है। सन 1914 में प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका में सेना में भर्ती हेतु व्यक्तियों का सही ढंग से चुनाव करने के लिए बुद्धि परीक्षणों का निर्माण हुआ। चूँकि हजार व्यक्तियों पर बुद्धि परीक्षण अकेले अगर सिंगल करते तो बहुत ही कठिन हो जाता, बल्कि असंभव भी हो जाता, इसलिए सामूहिक बुद्धि परीक्षणों का निर्माण हुआ। सेना में अंग्रेजी पढ़े लिखे अधिकारी वर्ग के सैनिकों के चयन के लिए आर्मी अल्फा सामूहिक परीक्षण का निर्माण हुआ, जबकि जो अनपढ़ थे और जिनको अंग्रेजी भाषा नहीं आती थी उनके लिए आर्मी बीटा का सामूहिक परीक्षणों का निर्माण हुआ। इन बुद्धि परीक्षणों के आधार पर सेना में सैनिकों की भर्ती की गई। इस तरह द्वितीय विश्व युद्ध में भी इसी प्रकार बुद्धि परीक्षणों द्वारा सेना में भर्ती हुई। इसी समय आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन टेस्ट का भी निर्माण हुआ। इस प्रकार समय समय पर समय के अनुसार बुद्धि परीक्षणों का निर्माण होता रहा है। दोस्तों, आज का लेक्चर ये ख़त्म करते हैं और ये बुद्धि परीक्षणों के प्रकार हम अगले में पढ़ेंगे लेक्चर में। तो आपने अगर चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दे और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दे ताकि आपको न्यू लेक्चर का नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।